कि यह वह गया यूराज सर यह कौन सा लेंस और इसके क्या का काम है कौन कौन से यूज में यह लिया जा सकता है लाइए दिखाईए यह लेंस जी सर्ट कि नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है राजावस्ति और हमारी यूट्यूब के चैनल में आपका हर्दिक स्वागा थे यूराज जी यह जाना चाहते हैं कि यह कौन सा लेंस है तो सबसे पहले में आप सब को और यूराज जी को बताऊंगा कि यूराज जी यह जो लेंस है यह मेर तो यूराज आप जाना चाहते हैं अच्छा पहले मैं आप से पूछता हूं कि क्या आप वेडिंग फोटोग्राफी करते हैं तो यूराज आप मुझे यह बताए कि आप वेडिंग फोटोग्राफी करते हैं तो आप कौन से कैमरे यूज करते हैं तो दोस्तों जैसा कि ने आप सब को मुझे बतायाए कि यह क्राप फ्रेम सेंसरे की में अगर आप मैं जो लेंस बता रहा हूं उन सब लेंसों का यूज करें तो आप इतने अच्छे निकाल सकते हैं कि एक फूल फ्रेम कैमरा जिस लेवल का रिजल्ट देता है वो सारे अच्छे फोटो आप एक क्रॉप फ्रेम कैमरे से भी ले सकते हैं बस आपको लेंसों में खर्च करना है उसी सीरीज में मैं आपको बताऊँगा कि आज यह जो हमारे प सकते हैं कि इसका इसकी फोकल लेंज जो है वो है 17 mm से 50 mm याने कि 17 mm इसका वाइड और 50 mm इसका टैली है तो यूराज मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि 17 mm 2.8 याने 17 mm में भी 2.8 का एपर चल देता है और 50 mm में भी यह कॉंस्टेंट 2.8 का एपर चल दे सकता है यह इसलिए इतना बेस्ट है यूराज अपी तक आप एक चीज बताइए मुझे कि आप जैसे लेंस करते हैं लाइक 18-15 या फिर आप 18-105 यूज करते होंगे तो 18-105 में और 18-15 में क्या प्रॉब्लम मैं आपको दाओं आप हमेशा देखेगा कि 18-15 का जो लेंस होता है या अथा एक सो 3.5 तक जा सकते हैं बट अगर आप उसमें जैसे 18-15 में उसको शिफ्ट करते हैं तो क्या होता है यूराज जी की आपका अपर्चर आपका अपर्चर 3.5 से शिफ्ट होके 5.6 में चला जाता है यह आपकी लाइट की कंडिशन आपके गड़बर हो जाती लाइट का कंडिशन ना पर चेंज राता है तो दोस्तों यह इस लेंज की खासियत है कि इसमें अपर्चर जो है वो कॉनस्टेंट होता है इसी लिए इसकी खासियत एक और अच्छी खासियत यह इसका जो डायमिटर है इसकी कर जोकुरेज है वह सेवेंटी टु म, का जबकि हम आठारा, 105 भी उ में यह एकलौता मेरा फेवरेट लेंस है जो में वैडिंग में यूज करता हूं साथ ही दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप क्रॉप सेंसर कैमरों से यहने की 7000 है अगर आप चाहते हैं कि आपको बहुत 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 मिले तो उसके लिए आप यह एक लेंस है 1750 2.8 यह जरूर ले इसकी प्राइज अराउंड 30,000 तो 35,000 के बीच की है अभी क्या रेट में आ रहा है यह मुझे नहीं मालूम यह लेंस मेरे पास दो साल पहले से ही है और मैंने इसे जब दो साल पहले लिया था तो यह लगवक 33-34,000 रूपे के आसपास का था फिलाल मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा कि इसमें दो सीरीज आरती है यह है टैमराउन का 1750 2.8 डी आई टू यह वी सी डी डी टू वी सी का मतलब होता है वाइब्रेशन कंट्रोल और यह डी आई टू जो है यह इसका लेटेस्ट वर्जन है आपको लेना भी यह है और चुकि कमपनी वाले या फिर कई शॉप वाले जो होते हैं वो अपने लेंस का प्रोमोशन जादा अच्छे से करते हैं इसलिए यह लेंस फिलाल मार्केट में कमी लोग इसके बारे में आपको बताएंगे बड़ मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि अगर आपके पास दो आप बड़े जो कैमरे होते हैं उनमें इन्वेस्ट करने से जादा अच्छा है कि आप आपके आपके आपकर दो बॉड़ी है तो आप हमेशा क्या करिए एक बॉड़ी में यह लेंस लगाई सात्रा परजास 2.8 और सेकेंड बॉड़ी में आप लगाई यह 85 mm 1.8 यह दो ले है वी फुल फ्रेम कैमरे नहीं है कोई दिखकर नहीं है बड़ आपके पास लेंसे अच्छे होने शीए आप दो बॉड़ी का यूज कर सकते हैं कम बज़ट में भी आप बहुत अच्छा फोटोग्राफी कर सकते हैं यह इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है और अगर आ आप एक कैमरा इसकी करिए और दूसरा कैमरे दूसरे जो कैमरे इसमें आपको रेगुलर शॉट्स लेने हैं उसमें आप क्या लगाई यह सत्तरा पचास 2.8 तो यूराज जी आप मुझे बताईए कि यह सत्रा पचास 2.8 के लेंस के बारे में उन्हें आपको बताया अब इ अच्छी जानकारी के बाद और इतना सारा चीज मुझे मिलने के बाद मैं क्यों इस लेंस को खर दूंगा तो दोस्तों यूराज अपना क्लियर अपनी मंसा क्लियर कर दी है वो समच चुके हैं कि 17-50 2.8 जब एक ही ही लेंस से उनका सारा वैडिंग का काम बहुत अच्छे स हो सकता है बहुत शार्प तरीके से उनकी फोटो दा सकती है तो अधर दूसरी लेंस के उनको जरौत नहीं है तो उमिद करता हूं यह एपिसोड आपको अच्छा लगा होगा और अगर आपके पास 17 बजास 2.8 लेंस नहीं है तो आप कोशिश करिए कि बड़ा इन्वेस्ट तो यह काफी अच्छा रिजाल देगा दोस्तो मैं आपसे यह भी बोलना चाहूंगा कि यह एक तरीके से 24-70 2.8 जो फूल फ्रेम के लिए जो लेंस आते हैं उसका सब्स्टिटीट है अगर आप क्रॉप फ्रेम में 24-70 2.8 का मज़ा चाहते हैं तो आप जरूर 17-50 2.8 लेके क्रॉप फ्रेम में भी 24-70 का मज़ा ले सकते हैं तो दोस्तो यह था हमारा आज का एपिसोड उमीद है आपको पसंद आया होगा अगर आपको यह एपिसोड पसंद आया है तो प्लीज आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और हमें बताइए कि हमें और किन टॉपिक्स पर आपके लिए वीडियो बनाने हैं थैंक्यों सो मग्च अ किया है आपके लिए और आपके लिए आपके लिए से लिए से लिए ब aveteा इनक्न केता नद आपके लिए झैंड़ Gentlemen